नमस्कार दोस्तों स्वागत था आपका हमारी डूटो चैनल UK वीडियो वर्ड में दोस्तों हर बार की तरह इस बार भी हम आपके लिए जुटा के लाए है कुछ नई जानकारी इस बार की वीडियो का टॉपिक है बिष्ट कौन है जानिये उत्राखंड के राजपूतों की कहानी गौरवसाली है इनका इतिहास दोस्तों बिष्ट जाती का गौरवसाली इतिहास इस बारे में हम आज बात करने जा रहे हैं उत्रखंट में यूदों कई जातियां मिलेंगे दोस्तो लेकिन इन जातियों में से एक जाती है बिष्ट राजपूतों की شान अपनी धर्ती के लिए अपनी जान नयुचावर करने वाली है अपने मान्शमान के लिए अपने प्राणों की आहुती तक देने वाले इन कहते हैं कि बिष्ट एक उपनाम रूपी सब्द है इस उपनाम की उत्पत्ति का आधार अभी तक अज्यात है लेकिन इसके बाद भी कहा जाता है कि हजारों साल पहले हिमालई छेत्र कुछ खंड़ों जैसे कुर्मांचल यानि कुमाउं केदारखंड यानि गडवाल और जाल नाम रूपी शब्द का इस्तमाल किया जाता था ठाकुर शत्री यानि राजपूत लोग अपने नाम के साथ इसे लगाते थे कुछ इतिहासकार बताते हैं कि बिष्ट शब्द बिष्ट से बना है यानि कि बिषिष्ट लोग अब उत्राखंड की बात करें तो इतिहास गडवाल के 52 गड़ों में से 3 गड़ ऐसे हैं जिन पर बिष्ट राजपूतों का अधिपत्य था गडवाल के कोली गड़ में बच्छवान बिष्ट जाती की लोगों का शामराज्य था इसके अलावा गडवाल के ही गड़कोट गड़ को भी बिष्ट राजपूतों का गड कोट गड मल्ला धढूगा में स्तित है यह गड बगडवाल बिष्ट जाती का था नेगी की तरह बिष्ट जाती के भी अलग-अलग स्थानों के कारण भिन्न रूप है इसके अलावा गड़वाल का एक और गड़ है संगेला गड़ कहा जाता है कि यहां संगेला गड़ पर बिष्ट जाती का रास था यह गड़ नैल चामी में स्थित्था इस तरह से कुमाओं की तरह बढ़ जाते हैं गड़वाल के मुकाबले कुमाओं में भी आपको बिष्ट जादा मिलेंगे इधिहासकार बताते हैं कि यहां ठाकूर शेत्री यानि राजपूत लोग अपने नाम के साथ इस उपनाम को लगाते थे यह शेत्री सस्त्र कला में बहुत ही निपुण होते थे कालांतर में अलग-अलग राजपूत वनसावलियों ने बिष्ट नाम के उपनाम को अपने साथ चोड़ दिया जो अभी तक जारी है अब कई प्रकार के बिष्ट आपको कुमाओं में मिलेंगे इन में हीत बिष्ट, शोतरी बिष्ट, कनोणिया बिष्ट, बोरा बिष्ट, माहरा बिष्ट, जलाल बिष्ट प्रमुख है कुछ इतिहासकार कहते हैं कि राजिस्थान के चित्तोर गड़ से बिष्ट राजपूत अलमोणा आये थे अपने शाहस और शोरी के दम पर उन्होंने कई गड़ों पर अपना राज जमा लिया था गड़वाल में भी बिष्ट एक उपनाम के रूप में प्रयोग किया जाता है जिसे राजपूत लोग अपने नाम के बाद लगाते हैं इसमें रमॉला बिष्ट और भुलानी बिष्ट प्रमुक है खास बात यह भी है कि आपको हिमाचल में भी बिष्ट मिलेंगे पर कुछ इतिहासकार यह भी बताते हैं बिष्ट एक उपादी है यह सब्द बिष्ट का ही अपभरंस है जिसका अर्थ ही स्पैसल है लेकिन यह जातिश उचत नहीं है राजकाल में बिष्ट की उपादी राजदर्बार में मंत्रियों को और जमीदार जो राजा के स्थान पर जमीन संबंधी कारी के लिए जमीदार लोगों को दिया जाता था बाद में यह जमीदारी से जुड़ा हुआ टाइटल बन गया ज्यादातर बिष्ट टाइटल मैदानी इलाकों से पलायन कर आए लोगों को ही दिया जाता था लेकिन टाइटल को लेकर ज्यादा सक्ती न होने के कारण लोकल खश लोगों ने भी बिष्ट उपनाम लगाना सुरू कर दिया था अशली बिष्ट लोगों के पहचान उनकी जमीन है बिष्ट लोगों के पास अधिक मात्रा में गाउं की सबसे बड़िया जमीन हुआ करती थी लेकिन अब भेद करना मुस्किल हो गया है इस बात को बिटिस कालीन गजेटियर भी कनफर्म करता है तो दोस्तो ये थी जो जानकारी हमने जोटाई बिष्ट जाती के बारे में क्योंकि आपके ही कमेंट आये थे हमारे पास पिछली वीडियो में कि बिष्ट जाती पर भी एक वीडियो बनाएं तो दोस्तों जान के रहे हमने इंटरनेट से जुटाई और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज लाइक शेयर और सस्क्राइब करना मत भूले हमारे चैनल को और बेल आइकन को जरूर दबाएए ताकि आगे हम कोई भी नई वीडियो बनाएंगे तो आप के पास उसकी नोटिफिकेशन आ जाएगी थैंक यू थैंक यू दोस्तों